Hello everybody, total English का एक फ्रेश वीडियो में आप सबका स्वागत है। सो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Madam Rides the Bus के फाइनल पार्ट को। फाइनल पार्ट इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि इससे पहले में मैं दो पार्ट इसके ऊपर बना चुका हूँ। So if you have not watch the previous two videos you can watch it from here. आज हम लोग इस चैप्टर को पूरी तरह से कवर कर देंगे और आज चैप्टर के एंड में, मतलब जब सारे क्वेश्चंस को मैं डिस्कस कर लूँगा उसके बाद आपको लास्ट में, जैसे कि मैं हर चैप्टर के बाद में देता हूँ, गुरु मंत्रा भी दूंगा, जिसमें कि मैं बताऊंगा कि वो कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इस चैप्टर से जो कि आपको एग्जाम में हेल्प करेंगे, जिससे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ठीक है, so without wasting the time let's start the video. So students, आज का पहला क्वेश्चन है, how did Valli manage to travel by bus without the knowledge of her mother. देखिए, वाली का प्रिपरेशन प्लानिंग ये लोग हम ये सब हम लोग पढ़ चुके थे फर्स्ट वीडियो में। सेकंड वीडियो में हमने देखा कि क्या कैसा उसका बस का जर्नी रहा। अब यहाँ पर कुछ बातें हैं जो कि बाद में बताई जाती हैं चैप्टर में, जैसे कि ये बात है कि कैसे उसने अपने माँ को बिना बताए। क्वेश्चन का मतलब को पहले समझिए, फिर आप आंसर को बेशक देख लीजिएगा। सबसे पहले आपके लिए ज़रूरी क्या है, क्वेश्चन को समझना। क्वेश्चन को समझिएगा तो आप लोग खुद खुद से आंसर कर सकते हैं। ठीक है, इसको रटने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो समझिए, how did Valli manage, किस तरह वाली ने मैनेज किया बस से ट्रैवल करना बिना अपनी माँ को बताए हुए, without the knowledge of her mother. तो आपको पता ही है कि उसने बहुत दिनों तक प्लानिंग किया था कि कौन सा टाइम में उसके घर में लोग उस टाइम नहीं रहते हैं और कितना वक्त लगता है कि उसको, कि उतना देर में वो बस का जर्नी कंप्लीट करके घर वापस आ जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से उसने दोपहर का समय चुना था। ठीक है, चलिए आंसर को देख लेते हैं फटाफट, शॉर्ट आंसर है। Valli managed to travel by bus without the knowledge of her mother as she wa-, she was asleep when Valli went out, क्योंकि माँ उसकी सोई हुई थी। ठीक है, जब वो बाहर गई थी। कब? जब वाली बाहर गई थी तो उसने दोपहर का समय चुना था। ठीक है, आप इसमें एक दो लाइन और ऐड कर सकते हैं, जैसे कि वहाँ, वहाँ लिख सकते हैं आप she, uh, decided, she decided to go to the journey, ठीक है, ड्यूरिंग द आफ्टरनून, ठीक है, नून, दोपहर के वक्त, ठीक है, as she knew that at that time her mother was asleep. तो इस तरह से उसने, अ, प्लानिंग को किया था। ठीक है, ये शॉर्ट क्वेश्चन था लेकिन इंपॉर्टेंट था। आगे देखा जाए, ये क्वेश्चन है 2014 में आ चुका है। क्या है question? How did Valli feel on seeing the dead cow on the road. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, ये क्वेश्चन इस बार आने की चांसेस काफ़ी हद तक लग रही है। तो अगर मान लीजिए कि यही क्वेश्चन को हो सकता है थोड़ा मतलब घुमा फिरा के पूछ दे, लेकिन <clears throat> ये फाइनल जो उसका आ, मतलब जब वो रिटर्न होती है जर्नी से, उस वक्त का ये टॉपिक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इससे क्वेश्चन पहले भी आ चुके हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि कुछ क्वेश्चन आ चुके हैं लेकिन फिर भी वो अलग-अलग ढंग से घुमा घुमा के देता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर तो डायरेक्टली पूछ दिया कि how did Valli feel on seeing the dead cow on the road. जब वो वापस आ रही थी अपने विलेज की ओर, तब उसने डेड काउ को देखा था रोड पर गिरे हुए, तब उसको क्या फील हुआ था, ठीक है। क्यों मैं बता रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट है, इसलिए क्योंकि इससे कुछ उसे सीख मिलती है, जो कि इस लेसन से हम लोग को भी एक मोरल मोरालिटी सीखने को मिलता है। मोरल चीज़ मतलब अच्छाई या बुराई का ज्ञान सीखने को मिलता है। तो कोई भी वैसा क्वेश्चन जो हमें जीवन में ज्ञान देता है, वो क्वेश्चन खुद ब खुद इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये एक ट्रिक आपको मैं बता रहा हूँ। कोई भी चैप्टर में अगर कुछ ऐसा क्वेश्चन आपको लग रहा है कि जो हमें लाइफ में प्रैक्टिकली हेल्प करता है, सिखाता है, so that question, that question is already important, ठीक है। तो इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा, किसी भी चैप्टर पे आप अप्लाई कर सकते हैं। देखा जाए कैसा उसको फील होता है डेड काउ को देखने के बाद। When she saw the dead cow lying on the crowd, she was horrified by the scene. यहाँ पर एक मिस्टेक है, लाइंग ऑन द रोड होना चाहिए था, ठीक है। रोड पर वो पड़ा हुआ था, डेड बॉडी किसका, काउ का। She was horrified by the scene. देखिए वो छोटी बच्ची है, आठ साल की बच्ची है, कोई भी बच्ची छोटा सा जानवर भी अगर देख ले तो ये तो खैर कम से कम काऊ है तो बड़ा होता है जो कि देखने में, तो देख के काफ़ी डर लग जाएगा बच्चे को, तो वो हॉरिफाइड हो जाएगा, तो इसलिए हॉरिफाइड थी। और यहाँ पर आपको एक चीज़ और देखने की बात यह है कि ये वही काऊ है जो जाते वक्त जब वो टाउन की ओर जा रही थी तब वो दौड़ता हुआ बस के तरफ से क्रॉस कर रहा था, तब उसको देखकर काफ़ी इंजॉय किया था वली ने। तो जब किसी जानवर को या किसी व्यक्ति से हम लोग थोड़ा फैमिलियर हो जाते हैं या एक दो बार देख लेते हैं, उसका फिर डेड बॉडी देखना थोड़ा एक और उससे थोड़ा आ, डर लगता है या ख़राब लगता है, बुरा फील होता है, है ना। ये एक और रीज़न था, ठीक है। सो, सो आप ये लाइन भी मेंशन कर सकते हैं यहाँ पर। देखिए ये लाइन आप मेंशन क्या कर सकते हैं कि it was the same cow, it was the same cow whom she saw while she was going to the town. जब वो टाउन टुवर्ड्स द टाउन, जब वो टाउन की ओर जा रही थी तब उसने उस काउ को देखा था। ये वही काउ है, ठीक है। She was too young to digest the loss of being in such a brutal manner. तो वो काफ़ी यंग थी, काफ़ी छोटी थी, तो इस बात को डाइजेस्ट, पचा पाने में, किस किस बात को पचा पाने में कि किसी चीज़ का खो जाना, लॉस, इस ब्रूटल मैनर मतलब इस निर्दयी ढंग से कैसा हो सकता है, ये उसको काफ़ी बुरा लगा। This shocked and deeply saddened her, leading to a loss of her excitement and joy that she initially had.
वो पूरी सफ़र में, पूरे के पूरे जर्नी में वो काफ़ी इंजॉय कर रही थी, बट ये ही वो ऐसा इंसिडेंट था जहाँ पर वो शॉक हो जाती है और निराश हो जाती है। तो इस क्वेश्चन को इस टाइप से घुमा के भी दे सकता है कि वो कौन सा इंसिडेंट था जिससे वली सैड हो जाती है और क्यों। समझ में आ रहा है? ये क्वेश्चन को भी आपको कंटेंट आपको यही डालना है, ठीक है। और अंत में सबसे important, she understood the meaning of life and death from this incident. इस इंसिडेंट से ही उसने जीवन और मरण का अर्थ को समझा कि हमें लाइफ को रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ जीना चाहिए, क्योंकि वो काऊ है, वो तो खैर कम से कम एनिमल है, तो एनिमल को ह्यूमन से कंपेयर नहीं कर सकते हैं। तो वो इधर उधर दौड़ रहा था, तो देखिए अब उसका डेथ हो जाता है। ये चीज़ वली को अपने आप में भी रिफ्लेक्ट होने लगता है हल्का हल्का सा, क्यों? वो खुद भी अपने लाइफ को रिस्क पर लेकर घूमने चल गई थी, तो इससे वो थोड़ी सहम सी जाती है और इस बात को सोचने लगती है कि नहीं नहीं, लाइफ हमें जो मिला है इसे थोड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ हमें जीना चाहिए। तो कई बार जीवन में कुछ ऐसे एक्सपीरियंसेस से हम गुजर जाते हैं ना कम उम्र में ही, तो वो हमें काफ़ी कुछ सीख दे देता है, ठीक है। माँ बाप तो हमेशा कहते हैं, बड़े लोग हमेशा कहते हैं कि बाहर नहीं जाओ, ऐसे नहीं करो, वैसे नहीं करो, तो बच्चे सुनते हैं और इग्नोर कर देते हैं। लेकिन कुछ ऐसा होता हुआ अपने आँख के सामने देख लेते हैं तो उसका एक अलग ही इंप्रेशन माइंड में छप जाता है, ठीक है। इसलिए ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Why does the conductor call Valli madam? ये क्वेश्चन मैंने किस लिए दिया है, इसका रीज़न समझिएगा। वो वली को मैडम बोलकर क्यों बुलाता है? क्योंकि चैप्टर का नाम भी क्या है, स्टोरी का नाम भी क्या है, Madam Rides the Bus. तो हो सकता है ये पूछ दे कि इसका title Madam Rides the Bus क्या अप्रोप्रिएट है। देखिए मैंने पिछला वीडियो बनाया था अमेंडा पे, अमेंडा पे मैंने बताया था कि अमेंडा का टाइटल पे क्वेश्चन आ सकता है। टाइटल जो है ये बड़ा ही कॉमन सा चीज़ है, टाइटल, थीम, ये सब जो है ना, ये सब किसी भी चैप्टर का पूछ सकता है। तो आप हर चैप्टर का टाइटल, थीम आप साइड में लिख सकते हैं, ठीक है। ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा, किसी का भी आ सकता है एग्जाम में। तो मैडम उसको क्यों बुलाता था, ठीक है। मैडम उसको इसलिए बुलाता था क्योंकि पहले बात तो कंडक्टर जो था वो काफ़ी हंसमुख किस्म का इंसान था, थोड़ा मजाकिया था, तो मजाक करता, करता था। और वो जो वली थी वो अपने आप को मैच्योर समझती थी, मैच्योर बिहेव कर रही थी like a grown up girl. आपने देखा होगा छोटे बच्चों को वो बड़ों के जैसा बिहेव करते हैं, है ना। तो सब बाकी लोग क्या करते हैं, उसको देख कर इंजॉय करते हैं। तो उसने भी इंजॉयमेंट में, मजाक मस्ती में ही उसे मैडम बुलाना शुरू कर दिया था। यही कारण था और कोई कुछ खास ठोस कारण नहीं था। ये क्वेश्चन इसलिए मैंने यहाँ पर पिक किया क्योंकि मैडम से इस टाइटल को आप डिनोट कर सकते हैं और टाइटल से अगर क्वेश्चन आता है तो भी आप ये चीज़ को लिख सकते हैं, ठीक है, कि टाइटल क्यों है Madam Rides the Bus.
तो कंडक्टर आंसर देख रहे हैं three number. The conductor was a jolly sort of fellow. वो जॉली मतलब थोड़ा मजाकिया किस्म का व्यक्ति था, फेलो मतलब व्यक्ति था। He was much fond of joking, मजाक वजाक करता था। He had जज the temperament of this small child. इस छोटे बच्चे का सोच को उसने जज कर लिया था कि वो किस टाइप का बिहेव करती है। Valli also behave like a grown up girl as she paid her bus fare and was travelling alone. एक छोटे बच्चे के लिए अपना बस का फेयर खुद देना, बस का किराया खुद देना और अकेले ट्रैवलिंग करना काफ़ी बड़ा बात होता है, है ना। हमारे लिए ये कॉमन सा बात है, लेकिन बच्चों के लिए तो काफ़ी बड़ा बात है। तो वो अपने आप को ग्रोन अप तो समझेंगे ही जब ग्रोन अप वाले काम करेंगे तो। तो ये सब कुछ रीज़न था कि वो ऐसा बिहेव कर रही थी और उसके इस टेम्परामेंट को देखकर मजाक में कंडक्टर ने उसे मैडम बुलाया, ठीक है, इसलिए चैप्टर का नाम पड़ गया Madam Rides the Bus, ठीक है। It was only to please her, सिर्फ उसे अच्छा लगाने के लिए ऐसा किया। He called her, he called her Valli madam, madam करके उसके बुलाया। चलिए आखिरी क्वेश्चन को देख लेते हैं। You shouldn't stand like that, you shouldn't stand like that, sit down. Who said this to whom, how did latter react, the latter react. समझिएगा क्वेश्चन को। ये क्वेश्चन मैंने इसलिए पिक किया है क्योंकि इसका मतलब ये नहीं कि यही सेम टू सेम क्वेश्चन आपको उठा के एग्जाम में दे देगा। ये मेरा पर्पज़ ये था इसको पिक करने का कि मैं आपको दिखाऊं कि इस टाइप के क्वेश्चंस भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं? स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन। स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन लिटरेचर में काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टेटमेंट मतलब चैप्टर का, कहानी का, स्टोरी का कुछ ऐसा हिस्सा जो कि किसी ने किसी को बोला, कहानी में कोई पार्ट किसी ने किसी को कहा, तो वो इम्पॉर्टेंट लाइन होता है। तो वो इम्पॉर्टेंट लाइन उठा के सिंपली दे देगा आपको, है ना। You shouldn't stand like that, sit down. तो सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा, देखिए सबसे पहली बात कि सर आप लोग का मन में सवाल उठता होगा सर कि पूरा चैप्टर का थोड़ी याद रहता है कि हम लोग का कौन सा लाइन कहाँ से पिक किया हुआ है। ये बात मैं भी मानता हूँ, किसी को भी याद नहीं रहता है कि पूरा चैप्टर एक एक लाइन कहाँ से क्या लिया हुआ है। लेकिन यहाँ पर बाबू होता क्या है ना, यहाँ पर थोड़ा कॉमन सेंस का खेल हो जाता है, ठीक है। कॉमन सेंस का मतलब आपको ये लाइन को रटना नहीं है, आपको इस लाइन को देखकर गेस करना है। आपको इस लाइन को देखकर गेस करना है कि ये लाइन किस चैप्टर के किस पार्ट से पिक किया हुआ है। ध्यान रखिएगा किस चैप्टर से भी मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि वहाँ आपको पता थोड़ी है कि कौन सा चैप्टर से क्वेश्चन आया है, किसी भी चैप्टर से हो सकता है, है ना। हालांकि क्वेश्चन में कुछ ऐसा दिया रहेगा जिससे आप आइडेंटिफाई कर लेंगे। मान लीजिए कि कोई कैरेक्टर का नाम लिखा हुआ रहेगा या स्टोरी का राइटर का नाम लिखा हुआ रहेगा, इस तरह से कुछ आइडेंटिफिकेशन दिया हुआ रहेगा। समझिएगा मैं इतना टाइम क्यों ले रहा हूँ क्वेश्चन का मतलब समझाने में, क्योंकि आपको मैं ट्रेन करना चाहता हूँ किसी भी टाइप के क्वेश्चन के लिए। ये नहीं कि सर ने चार टाइप के क्वेश्चन को प्रिपेयर, प्रिपेयर कराया, पांचवा क्वेश्चन आया तो आप लोग खाली बैठ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आप गेस कर सकते हैं। गेस कीजिएगा कि अच्छा अच्छा ये लाइन तो पक्का इसी का है, सिट डाउन बैठने के लिए बोला था क्योंकि वो सफ़र कर रही थी, वो खड़े हो जा रही थी बार बार, छोटी बच्ची थी, तो किसी ने उसे बैठने के लिए बोला था। आपको याद आ जाएगा, अच्छा अच्छा Madam Rides the Bus का है। तो Madam Rides the Bus का कौन सा कैरेक्टर है? Who said this to whom, किसने कहा, किसको कहा, दो चीज़ बताना है। तो सबसे पहले उस बड़े व्यक्ति ने कहा था, एल्डर पर्सन ने कहा था, किसको कहा था? छोटी सी, छोटी सी जो बच्ची है वाली है उसको कहा था। ये आपका जवाब हो गया पहला और दूसरा। तीसरा एक और है, how did the latter react. Latter का मतलब क्या, ये एल ई टी लेटर नहीं है, पत्र वाला लेटर नहीं है, ये लेटर का मतलब होता है जो पिछला वाला। तो पिछला यहाँ पर कौन है? Who said to whom, who मतलब ये पहला है और हुम मतलब ये दूसरा व्यक्ति है, तो ये दूसरे की बात की जा रही है लेटर। जैसे कि मैं कहता हूँ अगर सेंटेंस में Ram and Shyam were good friends, the latter was a police officer. Latter मतलब मैं यहाँ पर राम और श्याम दो व्यक्ति की बात कर रहा हूँ, तो लेटर मेरा सेकंड वाला होगा, तो श्याम है पुलिस ऑफिसर, ठीक है। तो इसलिए how did the latter react मतलब वली ने कैसा रिएक्ट किया। समझ में आ रहा है क्वेश्चन? इस तरह से क्वेश्चंस को थोड़ा घुमाया जाता है, ट्विस्ट किया जाता है। चलिए फटाफट देख लेते हैं। The elderly man said this to Valli, कह सकते हैं this statement was said by the elderly man and it was said to Valli. This shows his concern towards her. ये दिखाता है कि वो उसको लेकर चिंतित था, ठीक है, वो ज़्यादा मैच्योर था, वो जानता था कि छोटी बच्ची हादसा हो सकता है, चोट लग सकता है, उसकी चिंता वहाँ पर दर्शाई गई है, ठीक है। वली ने कैसे रिएक्ट किया? तो Valli did not want anyone to interfere in her matter. वो नहीं चाहती थी कि कोई उसको इंटरफेयर करे, वो जो एंजॉय कर रही है उसको एंजॉय करने दिया जाए। This anyone, this annoyed her so much, ठीक है, इससे वो काफ़ी परेशान हो गई थी, एनॉय हो गई थी, तो यही इसमें कारण था और कुछ इसमें खास है नहीं, ठीक है। सो स्टूडेंट्स, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको प्रिपेयर करने हैं एग्जाम के लिए। सो I hope आपको सारे की सारे क्वेश्चंस को अच्छे से मतलब समझ में आ गया हो और किस प्रकार से आंसर करना है, आप इसके टेक्निक को भी सीखते जा रहे हैं धीरे धीरे, ठीक है। तो अब वक्त है गुरु मंत्रा का। गुरु मंत्रा में मैं बताता हूँ कि इस चैप्टर से हमें क्या-क्या करना है। तो सबसे पहले आप इस चैप्टर को दो हाफ में बांट दीजिए, ठीक है, दो हाफ में बांट दीजिए। पहला हाफ जो होता है फर्स्ट हाफ, उसमें आपको वली का इंट्रोडक्शन से लेके वली बस का प्लानिंग जो करती है चढ़ने का, वहाँ तक को आपको बांट देना है। और दूसरा कि उसकी बस की जर्नी और उसका रिटर्न आने का, ठीक है, इसको आपको इस तरह से माइंड में स्टोरी को डिवाइड कर देना है, ठीक है। सबसे पहले आता है वली कौन है, तो वली का इंट्रोडक्शन, वली के बारे में एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वली के बारे में शॉर्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है, वली के बारे में लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जा सकता है। शॉर्ट क्वेश्चन आता है तो आपको बस शुरुआती चीज़ों को बताना है कि वली आठ साल की लड़की है, उसका पूरा नाम वली माई है, वो अपने घर के बाहर ज़्यादातर टाइम पास करती थी, ये सब बता के ख़त्म। लॉन्ग टाइप आता है तो समझ जाइए कि एक तरह का ये कैरेक्टर स्केच है। कैरेक्टर स्केच का क्वेश्चन आता है ना, write the character sketch of Valli, तब आपको पूरा ए टू जेड बताना है कि वो किस टाइप की है, कैसा उसका टेम्परामेंट है, कैसे वो बस में प्लानिंग करती है, फिर जाके सक्सेसफुली वापस आ जाती है, लेकिन वो रिस्क लेती है, वो खतरा मोल लेती है, ऐसा उसको नहीं करना चाहिए। पूरा ए टू जेड आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है। तो ये जो रहता है थोड़ा डीप में चला जाता है और ये आपको ऊपर ऊपर बोलना रहता है। तो वली के बारे में दो टाइप के क्वेश्चन यू कैन एक्सपेक्ट, ठीक है। अगला, वली को किस प्रकार इंफॉर्मेशन मिलता है, कैसे इंफॉर्मेशन मिलता है कि वो आ, लोगों से पता करके, ये ये सबसे एक क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा कि वली कैसे प्लानिंग करती है, इस पर एक क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। ये तीन पॉइंट हो गया। पहला वली का इंट्रो, फिर दूसरा वली को इन्फॉर्मेशन कैसे मिला, फिर तीसरा वली का प्लानिंग क्या था, ठीक है। ये हो गया फर्स्ट हाफ से तीन पॉइंट, ये आपको कर लेंगे, काम खत्म फर्स्ट हाफ, इससे बढ़कर कुछ नहीं हो सकता है। सेकंड हाफ में आते हैं। सेकंड हाफ में बस के जर्नी पे आते हैं। तो बस के जर्नी में सबसे पहले बस का डिस्क्रिप्शन आ सकता है, बस कैसा था उसको डिस्क्राइब कीजिए, ठीक है। दूसरा, बस में जो जर्नी उसने की उस जर्नी को एक्सप्लेन कीजिए, ये आपको पढ़ लेना है अच्छे से। अच्छा, बस में वली के अलावा कैसे कैसे पैसेंजर्स थे, इससे क्वेश्चन पढ़ पढ़ लीजिए, इसको समझ लीजिए, अपने से बना बना के लिखिए सब टॉपिक को, ठीक है। लिख लिख के प्रैक्टिस कीजिए, नहीं होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए, I will see the comments, okay. और जो कहीं पे कुछ मिस्टेक होगा उसको मैं इंप्रूव करने की कोशिश करूँगा। तो ये हो गया पैसेंजर्स की बात। अच्छा, कंडक्टर का भी काफ़ी खासा रोल है, तो कंडक्टर के बारे में भी आप लोग पढ़ सकते हैं, कंडक्टर के बारे में पढ़ लीजिए। और वो क्या चीज़ था जिससे उसको लेसन मिलता है, वो यही वाला डेड काउ वाला जो सीन था, सिनेरियो था, ठीक है। तो इतना कर लेते हैं क्योंकि चैप्टर लेंदी है, इसलिए मैं यहाँ पर आपको टोटल मिला के सात आठ पॉइंट्स मैंने आपको बताया। छोटा चैप्टर था तो मैं तीन चार पॉइंट्स में गुरु मंत्रा को ख़त्म कर देता हूँ, है ना। तो बड़ा चैप्टर है, लॉन्ग क्वेश्चन आने का चांस इसमें ज़्यादा है, ठीक है। तो कोई बात नहीं, ये सब टॉपिक्स को अच्छे से पढ़िए। अगर आपको कुछ रिवीजन करना है तो वीडियो को सेकेंड टाइम भी देखिए, but do watch it properly, ठीक है। तो चलिए आने वाले वीडियोज़ में मैं मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ को जो बचा हुआ पार्ट है उसको कवर करूँगा और मैप वर्क को भी करूँगा, ठीक है। और English का कोई नया चैप्टर मैं लेकर आऊँगा, मे बी कोई सेकंड पोएम होगा, अमांडा तो हो चुका है, कोई दूसरा पोएम को मैं स्टार्ट करता हूँ नेक्स्ट वाले पोएम को, ठीक है। So thank you for watching the video, do like it, share it to your friends and subscribe to my channel Total English. Thank you.